Hello friends, I am Ishika. If you like my video, please like and subscribe. Our today topic is journal part 3, class 11 accountancy. Part two तक हमने कर लिया है, अब पार्ट थ्री करते हैं। पार्ट थ्री में हम क्वेश्चन नंबर प्रैक्टिकल क्वेश्चन है ये DK Goel का, इसका क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन इसके पहले वाले पार्ट में हमने कर लिया था, तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Enter the following transactions in the journal of Mrs Tripathi Bros. हमें JOURNAL बनाना है मिसेस त्रिपाठी ब्रॉस, इसके बुक में बनाना है, हमें JOURNAL एंट्री पास करना है। डेट दिया है 2018 January 6। Sold goods for cash 36,000। January 8 sold goods to Hari 30,000। January 14 received cash from Hari 18,000। January 26 received commission 750। January 27 paid salary to Gopal 1200। January 28 received cash from Hari 12,000। January 29 withdraw cash from office for personal use 4,000। January 30 wages paid 7,200। January 30 bought machinery for cash 8,000। तो ये था हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन हमने पढ़ लिया। अगर आपके पास DK Goel बुक नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या इस क्वेश्चन को लिख लो। अब इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो ये है क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ऊपर हम लोग JOURNAL या JOURNAL एंट्रीज लिखते हैं, जिसके बुक में बना रहे, मतलब जो भी बिजनेस है जिसके बुक में बना रहे उसका नाम लिखते हैं। वो कोई फर्म हो सकता है, इंस्टीट्यूशन हो सकता है, कंपनी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो क्वेश्चन में दिया गया था हमें बनाना है मिसेस त्रिपाठी ब्रॉस के बुक में, तो लिख देंगे journal in the books of Mrs Tripathi Bros. फिर उसके बाद हम एक प्रोफॉर्मा बनाएँगे जिसमें फर्स्ट लिखेंगे डेट, फिर पर्टिकुलर्स, फिर L F that is ledger folio, debit का अमाउंट, फिर क्रेडिट का अमाउंट। फिर फर्स्ट ट्रांजेक्शन देखते हैं, दिया गया है डेट में है 2018, तो 2018 लिख देंगे। जनवरी 6 का दिया गया है तो लिख देंगे जनवरी 6। ट्रांजेक्शन है sold goods for cash 36,000, मतलब ये जो बिजनेस है, ठीक, ये जो है ना गुड्स को सोल्ड किया 36,000 का गुड्स को बेच दिया कैश में। तो यहाँ पे दो अकाउंट अफेक्ट हुआ, पहला है हमारा गुड्स अकाउंट और दूसरा है कैश अकाउंट। क्योंकि बेचा है गुड्स को कैश में, तो कैश एक रियल अकाउंट की तरह काम करता है और बेचने पे गुड्स को कैश मिलेगा, मतलब बिजनेस में कैश कम्स इन होगा, इसलिए यहाँ पे कैश अकाउंट को डेबिट किया गया है थर्टी सिक्स थाउजेंड से। और गुड्स को सेल करने पे बिजनेस से गुड्स चला जाएगा, क्योंकि बिजनेस गुड्स को बेच रहा है, बेचने पे गुड्स तो चला जाएगा, बिजनेस से गोज आउट हो जाएगा। और गुड्स एक रियल अकाउंट की तरह काम करता है, तो रियल अकाउंट का रूल कहता है कि जब गोज आउट हो तो उसको हम लोग क्रेडिट करते हैं, इसलिए यहाँ पे क्रेडिट हुआ है। अब आप देख सकते हो यहाँ गुड्स तो लिखा हुआ नहीं है, यहाँ पे सेल्स अकाउंट लिखा हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि जब भी कोई भी एसेट्स हो, गुड्स भी एक एसेट्स है, फर्नीचर, मशीनरी कुछ भी हो, कैश भी एक एसेट्स होता है, तो कुछ भी हो एसेट्स तो वो एसेट्स का ही नाम लिखा जाएगा। लेकिन जब गुड्स हो तो गुड्स ना लिख करके हम परचेजेस लिखते हैं। जब गुड्स को परचेज किया जाएगा तो परचेजेस लिखेंगे, और जब गुड्स को सेल किया जाएगा तो सेल्स लिखेंगे। तो वही सेल्स यहाँ दिया गया है। यहाँ पे गुड्स सोल्ड हो रहा है तो गुड्स सोल्ड होने पे बिजनेस से गुड्स जा रहा है, गोज आउट, इसलिए क्रेडिट हुआ है। गुड्स ना लिख करके सेल्स लिखे है। अगर परचेज होता तो परचेजेस लिखते। तो I hope आपको ये एंट्री समझ आ गया होगा। इसको मॉडर्न रूल से समझते हैं। तो गुड्स बेचा जा रहा है तो गुड्स एक एसेट्स की तरह काम करता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। अब गुड्स नाम का एसेट्स डिक्रीज़ हो रहा है, और जब एसेट्स डिक्रीज़ होता है तो उसको हम लोग क्रेडिट करते हैं, इसलिए यहाँ पे गुड्स नाम से क्रेडिट किया गया है और गुड्स ना लिख करके सेल्स लिखते हैं। अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले वाला वीडियो देख लो, उसमें मैंने बताया था दो रूल होता है, गोल्डन रूल, मॉडर्न रूल, मैंने सब एक्सप्लेन किया था फर्स्ट वाले वीडियो में, तो वो देखना, उसके बाद ही ये वीडियो देखना तो बहुत अच्छे से समझ आएगा। तो और कैश गुड्स बेचने पे कैश बिजनेस में आ रहा है, तो कैश नाम का एसेट्स इंक्रीज कर रहा है, इसलिए डेबिट हुआ है। तो एंट्री पास हुआ है cash account debit thirty six thousand to sales account thirty six thousand. Narration हो जाएगा being goods sold for cash. Next transaction देखते हैं जो कि है जनवरी एट। दिया गया है sold goods to Hari thirty thousand. अब आप इस ट्रांजैक्शन में देख सकते हो कि यहाँ पे गुड्स बेचा गया है हरी को। यहाँ पे इस ट्रांजैक्शन में कैश मेंशन नहीं है, जैसा कि ऊपर वाले ट्रांजैक्शन में था कैश मेंशन, ठीक है, लेकिन इस वाले ट्रांजैक्शन में कैश मेंशन नहीं है। It means ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। और मैंने आपको बताया था कि जब कैश मेंशन ना हो, किसी का नाम मेंशन हो, it means वो क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। तो यहाँ पे गुड्स बेचा जा रहा है हरी को, बिजनेस गुड्स बेच रहा है हरी को, तो बिजनेस का तो गुड्स घटेगा बेचने पे, गुड्स बिजनेस से जा रहा है, गोज आउट हो रहा है। रियल अकाउंट का रूल कहता है जब गोज आउट हो तो क्रेडिट, इसलिए यहाँ पे सेल्स अकाउंट तो क्रेडिट हुआ है। लेकिन इस ट्रांजेक्शन के हिसाब से कैश पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, क्योंकि बिजनेस गुड्स तो बेच रहा है लेकिन वो क्रेडिट में बेच रहा है, उधार में बेच रहा है, उसको पैसा मिल नहीं रहा है, इसलिए यहाँ कैश अकाउंट तो अफेक्ट हुआ नहीं है, इसलिए ना तो उसको डेबिट में लिखेंगे और ना ही क्रेडिट में लिखेंगे। लेकिन यहाँ पे गुड्स हरी को बेचा जा रहा है और हरी आपको समझ आ रहा होगा पर्सनल अकाउंट है। पर्सनल अकाउंट में जो रिसीवर होता है उसको हम लोग डेबिट करते हैं और यहाँ पे गुड्स बेचा जा रहा है हरी को, तो हरी उस गुड्स को ख़रीद रहा है, तो वो एज अ रिसीवर की तरह काम कर रहा है, इसलिए इसको डेबिट किया है थर्टी थाउजेंड से। इसलिए एंट्री पास हुआ है Hari's account debit thirty thousand to sales account thirty thousand. अगर आप, जैसे कि मैंने आपको एक चीज़ और बताया था कि पर्सनल अकाउंट जब हो तो उसमें अगर हम एपोस्ट्रॉफी एस लगाएंगे तो अकाउंट भी लगाना होगा। अगर यहाँ पे एपोस्ट्रॉफी एस नहीं होता तो अकाउंट भी नहीं लिखते, डायरेक्ट लिखते हरी डेबिट। तो ये भी याद रखने वाला चीज़ था। इसको मॉडर्न रूल से समझेंगे तो गुड्स सोल्ड करने पे गुड्स नाम का एसेट्स डिक्रीज़ हो रहा है, इसलिए सेल्स अकाउंट को यहाँ पे क्रेडिट किया गया है, क्योंकि जब एसेट्स डिक्रीज़ हो तो उसको हम लोग क्रेडिट करते हैं। और यहाँ पे जो है हरी एक एसेट्स की तरह काम कर रहा है, कैसे वो समझते हैं। तो बिजनेस है, गुड्स को बेच रहा है हरी को क्रेडिट में, मीन्स इन फ्यूचर इस हरी से उस बिजनेस को पैसा मिलने वाला है। और फ्यूचर इन फ्यूचर जिससे पैसा मिलने वाला हो उसको एसेट्स बोलते हैं, इसलिए ये हरी एक एसेट्स की तरह काम कर रहा है। और एसेट्स जब इंक्रीज़ करे तो उसको डेबिट किया जाता है, इसलिए यहाँ पे हरी डेबिट हुआ है थर्टी थाउजेंड से। आप अपने में सोच के देखना, आप मान लो किसी को गुड्स बेचे उधार में, तो इन फ्यूचर आपको उससे पैसा मिलेगा, और इन फ्यूचर आपको उससे पैसा मिलेगा तो वो आपके लिए एक एसेट्स की तरह काम कर रहा है। और एसेट्स का रूल कहता है कि जब वो इंक्रीज़ करे तो डेबिट होता है। तो इसके लिए हम लोग नैरेशन लिख देंगे being goods sold to Hari. Next transaction देखते हैं जो कि है जनवरी फोर्टीन। दिया गया है received cash from Hari eighteen thousand. ये जो हरी को थर्टी थाउजेंड में बेचा गया था, इससे कैश रिसीव हो गया एटीन थाउजेंड। तो कैश रिसीव होगा, हरी से रिसीव हो रहा है, तो एक तो कैश अकाउंट पे अफेक्ट पड़ेगा, और किससे रिसीव हो रहा है, हरी से रिसीव हो रहा है, तो एक हरी अकाउंट पे इफेक्ट पड़ेगा।
तो बिजनेस कैश रिसीव कर रहा है तो वो कैश रिसीव कर रहा है मतलब बिजनेस में कैश कम सिन हो रहा है, कम सिन हो रहा है रियल अकाउंट के हिसाब से कम सिन, इसलिए कैश अकाउंट डेबिट हुआ है और रिसीव हो रहा है हरी से। तो हरी पैसा देने का काम कर रहा है क्योंकि हरी एक पर्सनल अकाउंट है, इतना तो समझ आ रहा। अब पर्सनल अकाउंट है और बिजनेस इसको रिसीव कर रहा है, बिजनेस रिसीव कर रहा है, हरी जो है इस बिजनेस को देने का काम कर रहा है। तो हरी एज अ गिवर की तरह यूज़ हो रहा है और जो गिवर होता है गोल्डन रूल कहता है कि जो गिवर है उसको क्रेडिट किया जाता है, इसलिए हरी यहाँ पे क्रेडिट हुआ है एटीन थाउजेंड से। अब इसको मॉडर्न रूल से समझेंगे तो बिजनेस कैश रिसीव कर रहा है, क्योंकि जितना भी ट्रांजैक्शन हम लोग रिकॉर्ड करते हैं सारा बिजनेस के हिसाब से करते हैं और बिजनेस यहाँ पे कैश को रिसीव कर रहा है, बिजनेस कैश रिसीव कर रहा है तो कैश बिजनेस के लिए एक एसेट्स की तरह काम कर रहा है और जब एसेट्स इंक्रीज़ हो तो उसको डेबिट किया जाता है, क्योंकि आपको पता है कैश एक एसेट्स की तरह काम कर रहा है। जब एसेट्स इंक्रीज़ हो तो उसको डेबिट किया गया है एटीन थाउजेंड से। और यहाँ पे ये जो हरी नाम का एसेट्स इंक्रीज़ कर रहा था थर्टी थाउजेंड से, क्योंकि गुड्स बेचा गया हरी को टोटल थर्टी थाउजेंड का, तो उस बिजनेस के लिए थर्टी थाउजेंड का अमाउंट क्रेडिट था, ठीक है। तो बिजनेस के लिए एसेट्स इंक्रीज हो रहा था थर्टी थाउजेंड का। अब इस थर्टी थाउजेंड में से एटीन थाउजेंड बिजनेस रिसीव किया, तो इस एटीन थाउजेंड नाम का एसेट्स डिक्रीज कर दिया गया, इसलिए यहाँ पे हरी को क्रेडिट किया गया। I hope समझ आ गया होगा। बस इतना सा बात है कि बिजनेस गुड्स को बेच रहा था हरी को थर्टी थाउजेंड में, तो बिजनेस के लिए उधार था थर्टी थाउजेंड। कौन था उधार? हरी था। अब इस थर्टी थाउजेंड में से एटीन थाउजेंड इस बिजनेस को मिल चुका है, तो एटीन थाउजेंड उसका जो एसेट्स था वो घट चुका है। अब ये एसेट्स क्योंकि मिल चुका है, कैश मिल चुका है ना हरी से, तो हरी नाम का एसेट्स एटीन थाउजेंड से डिक्रीज हो गया। मीन्स नेक्स्ट टाइम जब अमाउंट मिलेगा तो इस थर्टी थाउजेंड में से एटीन थाउजेंड कम मिलेगा। अब आप देख सकते हो नीचे मेरा पेज फुल हो चुका है, तो ये तो ट्रांजैक्शन आपको मतलब एंट्री समझ आ ही गया होगा। कैश अकाउंट डेबिट हुआ है एटीन थाउजेंड से to Hari's account eighteen thousand, narration लिखते हैं being cash received from Hari. अब मेरा पेज फुल हो चुका है तो हम लाइन खींच देंगे, जैसा कि मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था। सी एफ लिखेंगे, that is carry forward.
कैरी फॉरवर्ड जितना अमाउंट होगा डेबिट और क्रेडिट का दोनों को ऐड कर देंगे तो thirty six thousand plus thirty thousand plus eighteen thousand that is equal to eighty four thousand debit, eighty four thousand credit. Next entry देखते हैं। तो नेक्स्ट एंट्री पास करने से पहले सबसे पहले लिख देते हैं B F that is brought forward. जितना अमाउंट था वो अमाउंट लिख देंगे। तो अमाउंट था हमारा eighty four thousand debit, eighty four thousand credit. Next entry है हमारा डेट है जनवरी ट्वेंटी सिक्स। तो इसका ट्रांजैक्शन देखते हैं। दिया गया है received commission seven hundred fifty. Business जो है कमीशन रिसीव किया, तो कमीशन जो है एक नॉमिनल अकाउंट की तरह काम कर रहा है, ठीक है। कमीशन रिसीव जो हो रहा है, कमीशन जो है एक नॉमिनल अकाउंट की तरह काम कर रहा है, मतलब ये जो कमीशन है एक इनकम की तरह काम कर रहा है। बिजनेस कमीशन रिसीव कर रहा है तो उस बिजनेस के लिए ये इनकम है, और इनकम नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि जो इनकम होता है उसको क्रेडिट किया जाता है। गोल्डन रूल में मैंने आपको बताया था कि एक्सपेंसेस या लॉसेस जब होता है तो उसको डेबिट करते हैं, इनकम्स या गेन्स जब होता है तो उसको क्रेडिट करते हैं। ये नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है। तो कमीशन एक इनकम की तरह काम कर रहा है इसलिए क्रेडिट हुआ है, और बिजनेस कमीशन को रिसीव करेगा तो वो कैश में ही रिसीव करेगा, तो बिजनेस में कैश आएगा, क्योंकि कमीशन क्या हो गया, रिसीव करना, पैसा, कमीशन वही हो गया। तो कैश में रिसीव करेगा तो बिजनेस में कैश आ रहा है, क्योंकि कैश एक रियल अकाउंट की तरह काम करता है। रियल अकाउंट का रूल कहता है जब कम्स इन तो डेबिट, इसलिए एंट्री पास हुआ है cash account debit seven hundred fifty to commission account seven hundred fifty. Modern rule से समझेंगे तो बिजनेस में कमीशन मतलब बिजनेस कमीशन रिसीव कर रहा है, तो बिजनेस में कैश नाम का एसेट्स इंक्रीज करेगा, एसेट जब इंक्रीज तो डेबिट, और कमीशन एक इनकम की तरह काम करता है, और जब इनकम इंक्रीज करे तो उसको क्रेडिट किया जाता है, ये मॉडर्न रूल कहता है। तो इसके लिए हम नैरेशन लिख देंगे being commission received. Next transaction देखते हैं जो कि है जनवरी ट्वेंटी सेवन। दिया हुआ है paid salary to Gopal twelve hundred. Salary pay किया गया गोपाल को, तो बिजनेस सैलरी पे करेगा गोपाल को, तो यहाँ पे जो दो अकाउंट अफेक्ट हो रहा है, पहला तो सैलरी हो गया और दूसरा बिजनेस सैलरी पे करेगा, किसी को भी पे करेगा, कैश में पे करेगा। तो दूसरा अकाउंट जो अफेक्ट हुआ है वो है कैश अकाउंट।
तो सैलरी नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि सैलरी एक एक्सपेंसेस की तरह काम करता है। ये नॉमिनल अकाउंट का रूल ऐसा कहता है कि जो सैलरी है वो एक्सपेंसेस की तरह काम करता है। तो जब एक्सपेंसेस हो तो उसको हम लोग डेबिट करते हैं, इसलिए सैलरी अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है ट्वेल्व हंड्रेड से। और बिजनेस सैलरी पे करेगा कैश में। कैश जो है एक रियल अकाउंट की तरह काम करता है और सैलरी पे करने पे बिजनेस से कैश गोज आउट होगा और गोज आउट जब होता है तो उसको क्रेडिट करते हैं, इसलिए एंट्री पास हुआ है salary account debit twelve hundred to cash account twelve hundred. इसको अगर मॉडर्न रूल से समझेंगे तो सैलरी एक एक्सपेंसेस की तरह काम कर रहा है। जब एक्सपेंसेस इंक्रीज हो तो उसको डेबिट करते हैं और सैलरी एक एक्सपेंसेस है, इसलिए सैलरी अकाउंट डेबिट हुआ है। और सैलरी पे करने पे कैश में पे करेंगे तो कैश नाम का एसेट्स डिक्रीज़ होगा। जब एसेट्स डिक्रीज़ हो तो उसको क्रेडिट किया जाता है, मतलब जब एसेट्स डिक्रीज़ हो तो वो क्रेडिट होता है, इसलिए यहाँ पे कैश अकाउंट क्रेडिट हुआ है। नैरेशन लिख देंगे being salary paid to Gopal. I hope clear हो रहा होगा कि बहुत इजी है, बस थोड़ा समझना है। आप कोई भी रूल लगा के समझ सकते हो, आप गोल्डन रूल से भी एंट्री पास कर सकते हो या मॉडर्न रूल से भी, या नहीं समझ आए तो दोनों में से किसी का हेल्प लेके भी आप सॉल्व कर सकते हो, बस एक एंट्री पास करना है। नेक्स्ट है जनवरी ट्वेंटी एट, इसका देखते हैं ट्रांजैक्शन क्या दिया हुआ है। जनवरी ट्वेंटी एट में दिया गया है receive cash from Hari twelve thousand. जो हरी को गुड्स बेचा गया था उधार में, उससे कैश रिसीव हुआ ट्वेल्व थाउजेंड का। तो कैश रिसीव करने पे बिजनेस में कैश कम सिन हो रहा है, इसलिए डेबिट। और हरी जो है कैश देने का काम कर रहा है, क्योंकि कैश रिसीव कौन कर रहा है, बिजनेस। किससे रिसीव कर रहा है, इस हरी से रिसीव कर रहा है। तो हरी इस अमाउंट को देने का काम कर रहा है, तो ये एक गिवर की तरह काम कर रहा है। पर्सनल अकाउंट का रूल कि जो गिवर होता है उसको क्रेडिट करते हैं, इसलिए टू हरी लिखे। आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मैंने एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाया, अकाउंट भी नहीं लगाया। अगर यहाँ एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे तो अकाउंट भी लगाना पड़ेगा। अब इसको मॉडर्न रूल से समझेंगे तो कैश रिसीव हो रहा है, कैश रिसीव बिजनेस कर रहा है, कैश एक एसेट्स की तरह काम करता है, एसेट्स इंक्रीज तो डेबिट, और हरी नाम का एसेट्स यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, कैश नाम का एसेट्स तो इंक्रीज़ कर रहा है क्योंकि कैश बिजनेस में आ रहा है ट्वेल्व थाउजेंड का, इसलिए यहाँ पे एसेट कैश नाम का एसेट्स इंक्रीज़ कर रहा है, लेकिन यहाँ पे हरी नाम का एसेट्स डिक्रीज़ कर रहा है क्योंकि हरी हमारे लिए एक एसेट्स था, क्योंकि बिजनेस इस हरी को उधार में माल बेचा था, तो उस टाइम ये बिजनेस के लिए एक एसेट्स था, लेकिन अब ये ट्वेल्व थाउजेंड का अमाउंट पे कर दिया, इसलिए ट्वेल्व थाउजेंड नाम का एसेट्स डिक्रीज़ हो गया हरी का। इसलिए हमारा एंट्री पास हुआ है cash account debit twelve thousand to Hari account debit, sorry to Hari's account twelve thousand. Narration being cash received from Hari. Next transaction देखते हैं जो कि है जनवरी ट्वेंटी नाइन। दिया गया है withdraw cash from office for personal use four thousand. Cash withdraw किया गया पर्सनल यूज़ के लिए। तो इसको आप ध्यान से समझना कि जितना भी हम लोग ट्रांजैक्शन देख रहे हैं, जितना भी एंट्री पास कर रहे हैं, सारा हम बिजनेस के हिसाब से कर रहे हैं। और यहाँ पे इस ट्रांजैक्शन में बोला जा रहा है ना कि कैश निकाला गया अपने पर्सनल यूज़ के लिए, मतलब जो बिजनेस है और जो बिजनेसमैन है दोनों अलग-अलग होता है। और जितना भी हम लोग ट्रांजैक्शन या एंट्री पास करते हैं सब बिजनेस के हिसाब से करते हैं, बिजनेसमैन के हिसाब से नहीं होता है। और यहाँ पे जो बिजनेसमैन है वो बिजनेस से पैसा निकाल रहा है, तो बिजनेस से जब वो पैसा निकालेगा तो वो एक एक्सपेंसेस की तरह काम होगा। ध्यान से समझना, ये है मान लो बिजनेस, ये है हमारा बिजनेस और एक है बिजनेसमैन। तो जितना भी ट्रांजैक्शन हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, जितना भी एंट्री पास कर रहे हैं, सारा बिजनेस के हिसाब से हो रहा है, बिजनेसमैन के हिसाब से नहीं हो रहा। और ये जो बिजनेसमैन है ये अपने बिजनेस में से कुछ पैसा निकाल रहा है, कैश विड्रॉ कर रहा है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए। ये बिजनेसमैन बिजनेस में से कुछ अमाउंट निकाल रहा है। अब बिजनेस में से कैश निकालेगा तो बिजनेस का कैश जाएगा, भले वो बिजनेसमैन के पास ही जा रहा है, लेकिन बिजनेस से तो जा रहा है ना, तो बिजनेस से जा रहा है, क्योंकि जितना भी हम लोग एंट्री पास करते हैं सब बिजनेस के हिसाब से होता है। और बिजनेस से तो जा रहा है, गोज आउट हो रहा है। कैश अकाउंट रियल अकाउंट का रूल कहता है जब गोज आउट तो क्रेडिट। और यहाँ पे ये जो ड्राइंग्स है, मतलब जब भी कोई अमाउंट निकाला जाए, जब भी कैश कोई विड्रॉ किया जाए पर्सनल यूज़ के लिए, तो उसके लिए हम लोग एक वर्ड यूज़ करते हैं जो कि है ड्राइंग्स।
जब भी पर्सनल यूज़ के लिए खर्च हो, निकाला गया हो, तो उसके लिए हम लोग ड्राइंग्स यूज़ करते हैं। और यहाँ पे बिजनेसमैन पैसा निकाल रहा है बिजनेस से, तो वो एक एक्सपेंसेस की तरह काम कर रहा है बिजनेस के लिए। जब नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि जो एक्सपेंसेस या लॉसेज हो उसको डेबिट किया जाता है, इसलिए ड्राइंग्स अकाउंट फोर थाउजेंड से यहाँ डेबिट किया गया है। मॉडर्न रूल से समझेंगे तो बिजनेस से कैश विड्रॉ किया जा रहा है तो कैश नाम का एसेट्स डिक्रीज हो रहा है, इसलिए क्रेडिट। और पर्सनल यूज़ के लिए बिजनेसमैन निकाल रहा है तो वो एक एक्सपेंसेस की तरह काम कर रहा है, एक्सपेंसेस जब इंक्रीज़ करे तो डेबिट करते हैं। फिर नैरेशन लिख देंगे, being cash withdraw for personal use. I hope clear हो गया होगा। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखते हैं जो कि है हमारा जनवरी thirty. Wages paid seven thousand two hundred. Seven thousand two hundred का वेजेस पे किया गया, मतलब जो बिजनेस है वो वेजेस पे कर रहा है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड का, तो कैश में पे करेगा, तो कैश में पे करेगा वेजेस को, तो कैश बिजनेस से जाएगा, गोज आउट, इसलिए कैश अकाउंट को क्रेडिट किए है। और वेजेस जैसा कि आपको पता है कि एक एक्सपेंसेस की तरह काम कर रहा, एक खर्च की तरह काम कर रहा है, एक लॉसेस की तरह काम कर रहा है। और जब जितना भी एक्सपेंसेस या लॉसेस होता है नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है उसको डेबिट करते हैं, इसलिए वेजेस अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड से। ये गोल्डन रूल से हमने समझ लिया। अब अगर इसको मॉडर्न रूल से समझेंगे तो वेजेस एक एक्सपेंसेस की तरह काम कर रहा है, जब एक्सपेंसेस इंक्रीज तो डेबिट, और वेजेस को पे करने पे कैश, कैश में ही पे करेगा, कैश डिक्रीज करेगा, कैश जब डिक्रीज करे तो उसको क्रेडिट किया जाता है। तो हमारा एंट्री पास हुआ है wages account debit seven thousand two hundred to cash account seven thousand two hundred. Narration लिख देंगे being wages paid. I hope clear होगा। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन है जनवरी थर्टी, दिया गया है bought machinery for cash eight thousand. कहने का मतलब है कि मशीनरी खरीदा गया कैश में। कौन खरीदा? बिजनेस खरीदा, मशीनरी खरीदा कैश में। तो यहाँ पे जो दो अकाउंट अफेक्ट हुआ, एक तो मशीनरी अकाउंट अफेक्ट हुआ और कैश में खरीदा तो कैश अकाउंट अफेक्ट हुआ।
अब बिजनेस मशीनरी परचेज करेगा तो बिजनेस में मशीनरी आएगा कम्स इन। रियल अकाउंट का रूल कहता है जब कम्स इन हो बिजनेस में तो उसको डेबिट करते हैं, इसलिए मशीनरी अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है, एट थाउजेंड का खरीदा गया इसलिए अमाउंट में एट थाउजेंड लिख देंगे। अब बिजनेस मशीनरी परचेज कर रहा है तो उसके लिए कैश पे करेगा क्योंकि कैश में खरीदा गया है। कैश पे करने पे कैश बिजनेस से गोज आउट होगा। रियल अकाउंट का रूल कहता है जब गोज आउट हो तो उसको क्रेडिट करते हैं, इसलिए कैश अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है एट थाउजेंड से। इसको अगर मॉडर्न रूल से समझेंगे तो मशीनरी खरीदने पे मशीनरी नाम का एसेट्स इंक्रीज़ कर रहा है इसलिए डेबिट, और मशीनरी खरीदने में जो कैश पे करना पड़ रहा है तो कैश यहाँ पे डिक्रीज़ कर रहा है, मतलब कैश नाम का एसेट्स यहाँ पे डिक्रीज़ हो रहा है, इसलिए कैश अकाउंट क्रेडिट हुआ है एट थाउजेंड से। तो हमारा एंट्री पास होगा machinery account debit eight thousand to cash account eight thousand, narration being machinery purchased. तो हमारा सारा ट्रांजैक्शन यही कंप्लीट हो गया, तो आगे कोई एंट्री पास नहीं करेंगे। इसके बाद हम डायरेक्ट परफॉर्मा अपना बंद कर देंगे, लाइन खींच देंगे, फिर टोटल कर देंगे अमाउंट डेबिट का और क्रेडिट का। डेबिट का सारा अमाउंट ऐड करने पे आप देख सकते हो eighty four thousand plus seven fifty plus twelve hundred plus twelve thousand, debit always equals to credit, ठीक। Four thousand plus seven thousand two hundred plus eight thousand तो आया one lakh seventeen thousand one fifty debit, one lakh seventeen thousand one fifty credit. और एक चीज़ और आपको याद रखना है, debit always equal to credit, तो ये दोनों अमाउंट इक्वल होगा। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा यहीं कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना भूलना नहीं।